जैमा विश्वंबरी आज आनंद आज उस्रंग आज मारी नेडो माने कंचन वर्से में आज पुनम पुरुण रूपे खिलेला चंद्रमानी जेम अमारा मुखार विंदपन श्री महापात्र आपना परिश्रम आपना तप्थी आपनी मेनत्थी अमने पण खिलायवा चे महापात्र आज अमरा जीवन मां आपना विचारो आपनी देजिप्यमान क्रांती अने एक प्रकारनों सर्जन हेमा विश्वंबरी स्वयम आपे करूँ चे अने ए तमामनी जवाबदारी एक मानव होवाना नाते मारी चे अने तेथी मने मन अने बुद्धिय आप्या चे प्रचंड शक्ति आपी अने भगवान तमारी प्रतिकूती हेमा तमारी प्रतिकूती जेवू मने बनायवा चे अने मारा पर विश्वास कहरो चे परन्तु परन्तु कोई नहीं होतु ते वखते पण राम वखते पण हूँ हतो खुष्ण वखते पण हतो अने आजे पण सुँ पन अमे भटकी गएला कारण के जे शक्ति श्वयम आवे मनुष्यना रूप मां ते वखते बैसंका कुषंकाओ करी तर्क वितर्क करो अने विवित प् खबर शवयिं त्यार्य होती नथी, हे महत्रा आपनी परंक्रुपाथी तक आपेज आपी शे अनने आपेज शे म्रूतिपन आपेज गरावीु अनि ते ति रामायyy वा ते बखके राजकुळ तरीके आएवय के पछीटे आम जनता निजें यात्रा करई त्यार पसी है सार पसी एक सामन्य मानस अने सतत संगर्च करी आशुरी वृत्ती ने बरबर मारी ने पोता नी एक नगरी उभी करी सोना नी किंग पहला अने पसी किंग मेकर बैना राम आएवा, कुरुष्ण आएवा अने त्रीजी, छेली, अन्तिम ए तक अने ए तक वखते एक खेडुत पुत्र एक नानकडा गामडा नी अंदर जे परिष्टिती मां साधारन व्यक्ति तरीके जन्मी ने कामनी सरुवात करी कर्मयोगनी ए साधारन व्यक्ति ए संसार ना नई थता आता एवा बद्दा असाधारन कामो कर्या एटले आपड़ा महापात्र दक्षिन गुजरात नी अंदर गीर गायोनु वातावरण एटलू आफक न थी आम कहे चे अनुभविलोको परन्तु आम आविश्वंबरी तिर्थे आत्रा धाम नी अंदर वैकुट धाम गोशाडा केवल माने समाजे मा किधी त्यां आटकी गया पण आतो महापात्र छे त्यां आटकाने मानो दरज्जो आएपो एनुदेदिप्यमान त्यांनु जे गायोंनु हस्मू गायोंनु आनन्द करवो कुष्ण वखतनी गायोंने याद करावी दे एगोशाडानु निर्मान स्री महापात्र करी सके और दुनिया एने फोलो करे आज नहीं तो काले करू पड़े अवे गायों आवे तो जुवार आवे और ए जुवार दक्सिन गुजरात मां जुए तेटली थाई नहीं सवरास्तना सामे और नथी थती ते जुवार पांच वरस्ते आपणे अनुभविये चिये दस-दस फुट नी जुवार ए पण यह संभव चे और आज ये पण थाई छे आ नथी थत्नू ते काम कोण करे आ महापात्र करे छे गाहे पालो आवे मककपढी नो यह पालो नो थाई मककढी ठाई ज़ नहीं है Ł thereby नहीं प्रकाए नहीं watch वृत्तावर न सभी अने पांच-वरस्ती मकपढी ठाई जे सोना चान्दी जयवा पालो गायो खाय छे अने आपडे आनन थी अनुभविये छे अने इना साक्सी छे ए प्रचंड पराक्रमी पराक्रम एटले जे वस्तू क्यां क्यारे संभव न थी ए काम हस्ता मोडे करी बतावू ये महापात्र छे गान नाडियरी नहीं थाए यहां बाग बगी चा कार पारकिंग थाशे अने के ओ आनन थाशे माने पर ए नाडियरी वह भावी संभर्ष अग्निवीर जे ओ संभर्ष सतत महापात्र रहे करियो चे अपनी साथे आपने जोयू चे अने आपने सभवागी बनायवा चे नाडियरी तो वावी परन्तु एनी अंदर चोर्यासी लक्स करता एक प्रकार वधारे एव एक कीडो तैयार थयो अने कीडो नाडियरी ने कोरी खाई अवाज नहीं आवे हवे एक कीडाने पकड़व के विरिते एतो अलोग एक सांकेतिक छे मापात्र जोड़खी सके मापात्र जाई अने के फलाना फलाना आने दूओ तमे तो अने कीडो निकरे अने ए विद्या पांच इवानों ने समझावी एक दम अलोग एक सांकेतिक एनी साथे युद एक कीडो एवो छे के जे मस्तक शुटू पईड़ा पसी 24 कलाग जीवे आउर आक्सस अने एनी सामे संगर्श करी ने आजे हजारो नाडियरी वा धामनी महापात्र कोन जे महापात्र आदर्श कुटुम जीवन अंने निर्मान करी और आपयो और ते थि मात्रू देव पवव पित्रू देव भव पव। महापात्र कोन शक्ती हथे अमर जोडान कराई ऑ सामन्य मानसने जो रास्ट्रप congressional करावे तो बो मोती अने आज के वाए मह तमारे जिवा सामन्य मानस ने महासक्ति साथे जोडान कराया हूँ। आ महापात्र छे। महापात्र कौन? गाई नु महत्त्व समझावी और गाई ने समाज ने लोगभोग्य बनाया उपाचू। आ गाउसाडा जोया पसी अनेक गाउसाडव आवी निर्मान थाई छे। महापात्र कौन? जिवेदिक संस्कृती उपर धूड छड़ी गेली ये धूड खंखेरी ने जिर्णोद्धार कैरो। कौन स्री महापात्र? ये महापात्र एचे के जियने प्रकृती नी प्रचंड सामर्थ ता मनुष्य ने समझावी और प्रकृती सर्व विश्वनी समस्याओन उकेल छे निपासे जाहे निपासे इना गुणों ने ग्रहान कर और तुँ जिवात्मान उद्धार कर जहे कौन सामर्थ एक कर्मनी देवी विश्व विधाता नमो विश्व देवी विश्व विधाता जुगो जूग जागे मभतो ने काजे प्रगट जोती परमेश्वरी सुक दाता नमो विश्व देवी विश्व विश्व विधाता नमो विश्व देवी विश्व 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 विधाता रहे देविराजी दिये सोन दर्शन भोडा मान वीना करे धन्य जीवन रहे देविराजी दिये सोन दर्शन भोडा मान वीना करे धन्य जीवन सकल जीव तारे अगमने ओदारे समतर पेटवाली है ममतारी माता नमो विश्व देवी विश्व विश्व विधाता ये कर्मान देवी विश्व विधाता प्रशन विश्व विश्व विधाता प्रशन खै दिलती तमे विश्व माडी तमे विश्व विधाता विश्व विश्व विखाता बला दास न भागया पे उगार्या, रत्डे चड़ी वीश्वे डंका वगार्या नमो विश्व देवी विश्वम्हर माता, एक कर्म निदेवी विश्व विधाता नमो विश्व देवी विश्वम्हर माता, एक कर्म निदेवी विश्व विधाता हाथे त्रिशुल धारी में दम धारे, बजे शंक व्यों में ब्रमाण गाजे महायोद माणे असुरो सहारे, उपाधी त्रिशुष्व देन कायम उगारे नमो विश्व देवी विश्वम्हर माता, एक कर्म निदेवी विश्व विधाता जयबा विश्वम्हरी मनुष्य गरिब सामाटे, आजे मनुष्य गरिब सामाटे छे आजे मनुष्य गरिब तेना गत जन्मोना हीन कर्मोना काराणे, आजे मनुष्यने हीन जग्याये जन्म मडे छे कर्मनी गती खुबच गहन चे करेला कर्मो दरिकने भोगवाज पड़े चे माटे कर्मो मा सावधान आवी बदी वातो अपने गणी जग्याये सामडी चे परंतु मनुष्य गरिप सामाटे चे मनुष्य गरिप न थवो जोये आवु कोई विचार्योज न थी भवेपची मनुष्य गरिप न थाई एवु कोई विचार्य तूज न थी त्यारे आजे आ गोड कड़्युग मा शव प्रतम आवो विचार करनार जो कोई होई तो ते श्री महा पात्र चे श्री महा पात्र ने आ विचार मा विच्वंबरी थकी मढियो चे जहरे मा विच्वंबरी ये श्री महा पात्र ने दर्शन आप्या त्यारे मा अने श्री महा पात्र ना 45 मिनिट ना संवांध वच्चे श्री महा पात्र माने प्रश्न करे चे हे मा गरिबोना दूख दूर करी शकू तेवो मने मार्ग बतावो त्यारे मा खुबच क्रोधित थैने कहे छे मनुष्य गरीब तेना कर्मोने काराणेच छे ते मा द्वारा मलेला डंडने भोगवे छे आ डंड मा जो कोई अवरोधक बने तो ते मोटो गुनेगार छे तेरे महा पात्र माने फरी प्रश्ण करे छे हे मा हवे पची कोई गरीब न बने तेवो मने मार्ग बतावो तेना जवाब स्वरूपे मा आर्ती आपे छे कर्मनू फड़तो दरेकने भोगवुच पड़े छे परंदु मानी आर्ती करवा थी कर्म फर्मा रहत मळे छे अनि एक शारू कर्म तयार थाय छे दरेक वड़ा संपरदायो मा कोई मुडंतत्व शुदी पोहुचियू ज न थी तेवा मा श्री महा पात्र जुडंतत्व सुदी पोहुचि ने 10 रूपी तयार थाय ने 10 रूपी पोषण आपे छे विचार्वू नहीं, धन बगडे तेवू कमावू नहीं, चीवन बगडे तेवू आच्रण करू नहीं, चीवन धन्य बनावनार श्री महा पात्रमा अद भूद आच्रण जोवा मडे छे, त्यारेज तो माना एक आदेस अनुसार, एक पड़न पण विचार करिया वगर, पो आपतानी जन्म भूमीन पन त्याग करियो छे, त्यारे आपने गवरवती कही शक्ये, श्री महा पात्र बोलीने नहीं, परन्तु आच्रण करीने बतावे छे, देव, दानाव, मानाव, बताने प्रकृतिना नियमनु पालन करू पडे छे, परन्तु सो, आपने एक मन प्रक न थवो जोईए, मात्रा मोक्षणी वातोज करिये छीए, तो हे मानाव, जागी ने उबो था, हीन करमोंनो त्याग कर, तो आजन्म मा पन आनंदावसे, अनि पछीना जन्म मा पन आनंदावसे, अनि एक सारू कर्म करीने, आ जिवत मानो उद्धार कर, जै मा विश्वम भर है जग जननी है है जग दंबा गुणला तारा गवाई है जग जननी है जग दंबा गुणला तारा गवाई अरे दजा फार के ओम नाम नीर मावडी त्रण लोक माल हिरा है जग जननी है जग दंबा गुणला तारा गवाई है जग जननी है जग दंबा गुणला तारा गवाई आव्यारे मावडी आव्याधरती पर आज अरे ब्रह्मा विष्णु महेश आवतारे मावडी उत्वी लोक मावडी उत्वी लोक मावडी है जग जननी है जग दंबा गुणला तारा गवाई के है जग जननी है जग दंबा गुणला तारा गवाई राबडा धा में आव्यारे मावडी घर गर मंदीर था अरे विचार धारा सवने मणेर मावडी मन मंदीर बनी जाई विचार धारा सवने मणेर मावडी मन मंदीर बनी जाई हे जग जननी हे जग दंबा गुणला तारा गवाई सांज सवार थाय आरतीर मावडी रूफ प्रमान बताई सांज सवार थाय आरतीर मावडी रूफ प्रमान बताई अरे विश्वमा विचार धारा आप तीर मावडी जगमा नाम गवाई विश्वमा विचार धारा आप तीर मावडी जगमा नाम गवाई हे जग जननी हे जग दंबा गुणला तार अगवाय हे जग जननी हे जग दंबा गुणला तारा अगवाय हे सकड सुष्टीनी सरजनहारी जगनी पालनहार हे सकड सुष्टीनी सरजनहारी जगनी पालनहार ए तुही करता तुही बरता मावडी तुही काल महाकाल हो मावडी हे जग जननी हे जग दंबा गुणला तारा गवाई हे जग जननी हे जग दंबा गुणला तारा गवाई हे जग जननी हे जग दंबा गुणला तारा गवाई हे जग जननी हे जग दंबा गुणला तारा गवाई जयमा विश्वम्भरी अत्यार सुधी आपने जे देवी देवतावना दर्शन केरा मुर्ति स्वरूपे फोटानी अंदर खरेखर ए सास्त्रक्त वर्णनना अधारे मानवनी एक कल्पना शे के भगवान स्री राम आवा शे भगवान स्री कृष्ण आवा शे पर युग नी अंदर श्री महा पात्र आज आंगडी चिंधी ने बतावे शे के मा केवा शे मा आवा शे आंगडी चिंधी ने क्यारे बतावी शके आंगडी चिंधी ने त्यारे बतावी शके के जे मने स्वयाम प्रत्यक्ष जोया शे मने दर्शन केरा शे ये मनी साथे व माहा चे में जोया चे में अमनी साथे वात करी चे अने एम आपन कोन विश्व विधाता मुड तत्त वजेने कवाए अधी सुष्टिना सर्जन हार एम हाशक्ती अने अमनी साथे आज आपना सवनी एमने ओड़ खान करावे चे एमने त्या सुधी पहुचवा माटे खुब सं संगर्षो आएवा सत्तर आकरी कशोटिया वी अने त्यार पची मायमने दर्शन दिधा अने सत्तर कशोटियों ने अनेक जन्मना सत्त कर्म पची एमने जे प्राप्त थयूने आज आपने सवने नी स्वार्थ भावे कोई पन ब्रकार ना भेद भाव अगर आज आपने सव ने आपी रही आशे अने ज्यारे मा मेला त्यार पची पन इतलाज संगर्षू आए वाशे लोकिक संगर्षू कारण क्या धरा उपर सत्यनी जोट जड़हरती थाए अने ज्या सत्यनी जोट जड़हरती थाए ने त्या सत्यनी वावा जड़ू आवे आवे ले आवे ज्यारे सत्य नी जोत जढ़ती थाई इने फुक मारवानों खोप प्रहतना करो फूप प्रहतना करो इतला बदा श्री महापात्र नेमने हिरान करे ला शे आ सत्य ने डामबा माते थाई कोई कसर बाकी नती राकी पार ज्या जोत नी अंदर सत कर्म रुपी दिवेल पूरेलो होई जोत ने जढ़ती जोत ने बुझावि न शошकाई आर उपने प्राकासी थाई जाए आउस वissements प्राकासी द्यूग और वह द्योहले आपना जीवन आपना प्रकासी तो करे ले लेवा और बुझावानों प्रहतना कराई आज श्री महापात्र अपने प्रडाश्तक comment आए लॉग yaşन डुर्गोर मनेयपी दिए, तम Memfti Uptake, अम्हार उतार महात कर देचा म महां शकता मुंती संथे कहरो उतार म महां मुंस्तेकonton! अलम सहकते और स्भुड़ें नहीं है ? हिलिदे लॉदॉ, कि ठर्रा है? आ एक वाक्य ने अंदर आवी जाए कौन करया जेमनी पाहें अनुभव होई त्या सुधी नो रस्ता नी खबर होई एक करी शके अने एक कारियनी तक आज आपने सवने अमेड़ी शे श्री महापात्र तार जोड़वा मागे शे परेना माते आपने आपना दुर्गुणों न आपने स्वपवव पर शे इकेसे तमारू धन मारे नथी जोई तू तमारू तन न जोई तमारू मन मने खाली आपी दियो तमारू तार त्या जोड़ी दए अनि एमी जगी आए कि जेमनी साथे जन्मों जन्मनों नातों छे जहां मृत्यू पछी दरेक जिवात्माने मृत मृत्यू पछी महाँ पाशे जावू परेशे जिया मृत्यू पछी जावू परेशे एमनी साथे यूगे श्री महापात्र जीवता और खान करावेशे आपना सवनी जीवता और खान करावेशे अनि जियां पावर चालू होई ने लाइन चालू होई ने एमाँ छेडो ना जीवन जीशुने प्रमाने जीवन जीशुने आण उदार थता वार नहीं लागे आजे डरेक मानस भार रूप जीवन जिवेश आपने कह एने भार हरव करो भार हरव करो बधाई किये छे जीवन माँ बो थाइने रियो भार नः राखो पन क्यो बार क्या उतारवो कई रिते काड़ो आनो उकेल कोई पास है न थी वातों थाई शे आम करूँ जोए पन उकेल नथी औने इह उकेल अमानी वैदिक पाठ साडा नी अंदर थी स्री महापात्र द्वारा मलेश। क्या जे भार से नो लागे शे आपनू नथी ने इने आपने आपनू समझी बेठा शी ए एनो भार से श्री महापात्र कहे शुवा शरीर इह आपनू शे ना जो आपनू होई तो एने बारपन तरीके काई में राखी दियो नथी रेतू बारपन इव अवस्थान गटपन आव आपनी अंदर रहलो जीवातमा से जेना जनमो जनम थी आपनी हारे से आपनी साथे से एनो उद्धार केम थाए ए रस्तो ए मार्ग श्री महापात्र बतावे से जो आज समझाई जाए तो मानस हडव भूल तो नी जाए यानो बार बदोज उत्री जाए अनि श्री महापात् ऑसे आज दोर क चेलिव तर्था जोर से जोर से खिल्ली तर्ग चेल ना त्रथा वदू जत्यार शे अथि आपने चीत्रमा भोज़न थारी जोई ताजी ने две रख दावे एफे लाक दो तो अथि आर्सुति यार श्रावे स Tomorrow ना बोज़न थारी जोई लीए घ ना इस करवी होई तो ए भोजन ने आरोगुव पड़े आज स्री महापात्र द्वारा एम ना मुखे थी एम ना अनुभवनी जे वानी निकडेशे ए अम्रूत छे अने आ अम्रूत ने पईलेई सुने तो आ जिवात्मानों उद्धार थता वार नहीं लागे जय माविश्वम भरी माविश्वम भरी मारत्डा वाली विश्वम भरी मा मातो हाज रह जूर छे जड़ हलता दिवडा वाली विश्वम भरी मा मातो हाज रह जूर छे जड़ हलता दिवडा वाली विश्वम भरी मा मातो हाज रह जूर छे रूम जूम तार थड़ा वाली विश्वम भरी मा मातो हाज रह जूर छे जूम जूम तार थड़ा वाली विश्वम भरी मा मातो हाज रह जूर छे हे दूखिया ना दुखडा का प्रश्वम भरी मातो हाज रह जूर जूर भरी मातो हाज रह जूर छे पेदलडा नीदातार मातो हाज रह जूर छे रूम जूम तार थड़ा वाली विश्वम भरी मा मातो हाज रह जूर छे तो आज रह जूर छे कर्मयोगी कर्म करे लईने तारू नाम मातो हाज रह जूर छे तो आज रह जूर छे तो आशा नइने है राखी हाम मातो हाज रह जूर छे कर्मयोगी मातो हाज रह जूर छे तो आज रह जूर छे कर्मयोगी मातो हाज रह जूर छे जूग पेलानी जूगडी मा महमानों नहीं पार मातो हाज रह जूर छे जूग अमीयल आखडी हवि थैंग्यो बेलो पार मातो हाज रह जूर छे जड़ हळ ता दिवड़ा वाली विश्रम भरीमा मातो हाज रह जूर छे जड़ हळ ता दिवड़ा वाली विश्रम भरीमा मातो हाज रह जूर छे रूम जूम तार थड़ा वाली विश्रम भरीमा मातो हाज रह जूर छे रूम जूम तार थड़ा दिवडावाली विश्रम्धदीमा मातो आज रहजूर छे गुम जुम ताल थडा माली विश्रम्धदीमा मातो हाज रहजूर छे जण हड ता दिवडा वाली विश्वाम्बरी मा तो आज रह जूर छे चैमा विश्वाम्बरी सबसे बलवान कौन ? सबसे बलवान इस जगत में कौन है ? कोई कहता है तका सबसे बलवान है तो कोई कहता है धनी सबसे बलवान है तो कोई कहता है शहरत सबसे बलवान है एसी अनेक बाते अपने आपको बलवान बतलाती है लेकिन समय ही सबसे बलवान है क्योंकि समय के आगे किसी की नहीं चलती मनश्य को समय ही छोटा या बड़ा बनाता है क्योंकि समय बड़ा बलवान है इसलिए समय के साथ चलना चाहिए आज बहुत ही उत्तम समय चल रहा है क्योंकि स्वय मा विश्वम भरी श्री महापात्र संग इस पृत्वी लोग पर आये है मा विधाता के दर्शन करने देवो को भी दुलब है एससे मा विश्वम भरी के चेतन्य मुर्ती स्वरूप शाक्षा दर्शन मा विश्वम भरी तिर्थ यात्रा धम में आज हमें करवाए है श्री महापात्र आज हमें नान कर्म एवं भक्ति का रहस्या समझा रहे है धर्म की सच्ची व्याख्या स्पर्ष्ठ रूप से समझा रहे है मनुश्य को मोक्ष दिलाने का उत्तम एवं सरलमार्ग बताया है स्वयम के अनुभव से मा तक पहुँचने का रास्ता हमें दिखा रहे है उनके साथ जन्मों की मैनत को सफल करके हमें निस्वार्थ भाव से सब कुछ दे रहे है तो है ना उत्तम समय हम हमारे कर्मों की जमा पुन्जी को बलवान बनाते है उत्तम समय का सहारा लिये श्री महा पात्र के दिखाए मार्ग पर उनके पीछे पीछे चलते है हमारे जीवन को सफल बनाते है यहाँ उत्तम समय के महत्व को जाने और अपने लक्ष को समय रहते ही प्राप्त कर ले क्योंकि यहाँ आखरी मुका है एक बार यह समय बीद जाएगा फिर कभी लोट कर नहीं आएगा कहां राज तक श्री राम को राजगादी मिलने वाली थी और कहां सुबो होटे ही वनवास मिल गया इसलिए मा विधाता के विधान को कोई टाल नहीं सकता जब श्री राम मोजुद थे तब उनको किसीने नहीं पहचाना और उनके जाने के बाद ही सबने उनका असली अस्तित्व पहचाना लेकिन फिर क्या यह समय तो बीथी गया ना आज मा विधाता स्वयम आये है श्री महापात्र आये है तो क्यों ना हम हमारे उच कर्मों से हमारे समय को बलवान बना ले समय को पहचान ले हम तभी काम्याबी की सीडी चड़कर वनुष्य जीवन सफल बना पाएंगे जब यह समय के कद्र करेंगे तो आये इस सुवन समय को लाभदायक बना कर मा तक पहुँचने का उत्तर प्रयास करते है और श्री महापात्र के दिखाये मार्ग पर चल कर समय को सही माईने में मुल्यवान बनाए जई मा विश्वंभरी अब हम दोनों हाथ उपर करके तीन बार मा का जईगोश करेंगे जई हो मा विश्वंभरी अरे जोरा जोर से तो बोले ये आवाज ब्रह्मान तक पहुचने चाहिए जई हो मा विश्वंभरी जई मा विश्वंभरी झाल झाल